कि यहां पर देखते नेक्स एक्जामपल तो हम लोग देखेंगे नेक्स एक्जामपल तो अलग है तो आप यह एक्जामपल देखेंगे तो 6x-2 by x is equal to 1 ऐसा एक्जामपल हम लोग ने पहले नहीं देखा था तो हम लोग ने बस एक ही बात बुलाएं कि अगर करना है तो उसको पहले जंगर्राइस पॉर्म में लेकर आपको सबको पता है एक्सक्वर माइनस बी एक्स प्लस प्लस इस इकल तो यहां पर आप देखो यहां पर 6x-2 by x और 1 है पहले तो बात यह दो दोनों भी अलग अलग यह वाले पार में नहीं है क्योंकि एक्टो के दो लाना है एका जो वैले आप वन भी रख सकते हो या नौट इकल टुवन भी रख सकते हो बस उसको निगेटिव नहीं रखना है तो यह एज़िए साट पर रखेंगे यह जो वन हैं हम लोग यह साट में वेजेंगे और फिन उसका जन्राइस पॉम आ जाएगा जैसे जन्रा देखों के तो आप डिवाइड गाहिए जो कि वेकिशा फैन नहीं नहीं है तो उसके लिए अभी सोच्व आप जो पर में तो यह वाला जो एक से अगर यहां के यहां पर आए तो हम लोग को यह वाले पॉण मिल जाएगा तो अगर यह दिवाइन में हैं तो उसको क्या हो सेम नंबर से तो हो चैंसल हो जाएगा और यहां पर नीचे कुछ नहीं मिलेगा जो कि दिख रहा है तो अगर आपको इसको x multiply करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा multiplying by x by x on both sides तो आपको क्या करना है equal to के दोरो side में क्या करना है multiply by x करना है कि यह equation है तो अगर आप कुछ एक जगह पर change कर रहे हो एक साइड पर multiply करें तो दूसरे साइड भी multiply हो जाएगा तो पूरा equation जो है उसको multiply by 0 हो जाएगा तो पूरा equation जो है उसको एक साइड में आप x से multiply करना हो पड़ेगा तो यह वाले जो left side है यहाँ पर x को multiply कर देते हैं 6x minus 2 divided by x minus 1 इसको जाए ब्राकेट और इसको multiply करते है एक से और equal to हाँ पर देखो के तो 0 को भी x के साइड मुटिप्लाइ कर देना है तो किसी भी number को 0 से multiply करोगे तो उसका अग सब 0 है तो as it is मैंने 0 लिद दिया अभी यह x individually जाके अंदर सबको multiply करेगा एक बार यह इसको multiply करेगा फिर एक बार यह इसको और फिर एक बार इसको multiply करेगा बस आपको यह multiplication करता है यह आपर अच्छे से बस आप यह जो बीच में इसको बार इसको ने जाए एक एक पॉर्ण आपको जाए अब यहां पर देख सकते हैं यहां पर दिलाम यहां पर एक पर क्रोंटी प्लाइग है तो जाएगा इंचल हो जाएगा बागे बागे काट हमें एक एक स्टीज बचेगा 6x2 माइनस टू यह एक से चला गया चीब टू बचा माइनस वन एक सीज इकल टू जीग तो यह आ गया लेकिन इस पॉर्म में नहीं निक्राइब क्यूंकि एक्स का जो डाम है वो पहले होना चाहिए तो बस इनको हम लोग आगे पीछे कर देंगे तो फिर वह अपने जन्रला इस सब्सक्राइब करें तो यह वाला जो इक्वेशन यहां पर क्वेश्चन में दिखा था तो यह जन्राइब करके जन्रला इस पॉर्म में डाल जिए तो उसके अभी आप रूट्स निकाल सकते हो अपने नौर्मल वैसे तो यहां आपको बता तो यहां पर माइनस प्लू है और यहां पर जो है और यहां पर एक्वेश जो एक स्वेशन आए को नोर नौर ये जो चाहरा हको मंट्रिक्लिकेशन करना है तो इसे तो प्लू होगा करते हिसे चुम 오र गुंपर निधर मतलब ही को दो नंचालियों करें सब्सक्राइब नहीं कि 12-1 होगा वह 11 होगा हम लोगों को चाहिए 1 तो नेक्स पैक्टर देखे लिए 2 इंटू 6 तो 6-2 अगर आप करोगे तो वह होता है 4 तो 4 वी नहीं तो नेक्स देखे 3 इंटू 4 तो इसमें देख सकते हैं पूर माइनस तो आपको उसका अंसर कितना आएगा वान आएगा तो इस इस पैक्टर जिसको आपको देखना है पूर 6-2 माइनस बड़ा नंबर पहले लिखना है माइनस साइंग मैंने एजिट लिख दिया माइनस तो बड़ा नंबर है जो 4 वो मैंने पहले लिख दिया तो माइनस 4 हो गया आपको ऑफ दुमाइनस 4 x माइनस 3 hackorao नेकिन माइनस चेहीं है तो आप विस्ट एक बार करके ले तो आप यहाँ पे रॉनमी होंगे तो माइनस 4 एक। स्टम nghus आड़िया तो उसका अंसर आएगा- मैंनस एक्स थी प्लस थी एक्स आएगा इनका हूगा सब्ट्राइक्छन और उसắcा रागर माल्ह प्लस एक्सरेया उब कुई यहां जो मेंनस क्लमा बॉसके एक मांच कर दो तो अभी कॉमन लेना स्टार्ट कर दो जैसे नॉर्मल इसमें करके थे ऐसे आपको सॉल्ड करना है तो यहां से निकलेगा टू कॉमन निकलेगा क्योंकि आपको यह देखाता हूं दोड़ा स्वाल करके यहां पर इसका करो और प्लस शाइनस है तो यहां से कॉमन निकलेगा टू यहां पर विटीवर्प इमैंने अप्रिय Dannia लॉल यहां फर благ प्रॉन मिर्भक विच्छ अदर भाए लेगर्द सब्सक्राद को सब्सक्राइतों अकुर्ज सब्सक्राइब तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर यहां से ओनिकलेगा और बचा किया फिल 2x और यहां पर कुछ नहीं है यहां पर 1 है तो 2x प्लस 1 यहां पर साइज प्लस था तो मैंने अज़िए प्लस दिखिया और इसके बाद आपको पता ही है क्या करना है तो 3x-2 is equal to 0 and 2x प्लस 1 is equal to 0 यह आपके roots of the coordinate equation हो गया तो यह sums आपने देखा तो बहुत थोड़े अलग-अलग type के sum से अगर ऐसे sum आप solve करते रहोंगे तो आपको इसकी और practice हो जाएगी अगर आपको कोई specific sum चाहिए तो उसको बस आप comment में डाल दीजिए तो हम लोग उसको solve कर देंगे और कुछ भी doubt होगा तो comments में लिखते रहे और अगर आपको इस video पसंद आ रहे तो आप उसको subscribe channel को subscribe करो और जादा सी जादा आपने दोस्तों के साथ share करो थांक यू